चलाब के गोली सबकी फारदू जो रह गया उसकी गण मैं मारदू वे बोस वो चमन लाल आपसे मिलने आया है और कौन चमन लाल जिसकी कॉंडम की फैक्टरी में हमने चुए छोड़ दिये थे बोस अच्छा वो चमन प्राश चमन प्राश नहीं बोस चमन लाल और यार क्या फरक पड़ता है हमने कौन सोसे खाना है है तुम जाओ और उस मैंन के लोड़े को अंदर बेचो येस बोस ए उंगली घुमापे पूरी दुनिया लूट लूँ जो बचे जाए उसकी चूट मैं लूँ ये नमस्ते जज्जा बाई अरे आओ आओ चमन प्राश चमन लाल कैसे हो फिलाल तो भाई आपकी वजह से गाटे में हूँ जज्जा बाई को रोखणा नहीं देखा न तो ऐसा ही होगा इस बार तो फैक्टरी में चोड़े चोड़े हैं अगली बार तरे कच्छे में डाल होगा कि कॉंटमों की जगा तरहीं गान वार देंगे वो अजज्जा बाई रोकड़ा भी तब ही दूंगा ना अगर मेरे पास कुछ बचाओ देने के लिए आज के लोगों की अकल कोई पता नहीं क्या हो गया है कॉंटम कोई खरीद ही नहीं रहा कोई बैलून से काम चला रहा है तो कोई पॉलिस ही नपेट के ही लगा है अच्छा क्या बात कर रहा है और नहीं तो जज्जा बाई इसमें इने सिरफ जार गॉंडम बिके हैं जिसमे किसी से जूट नहीं बोलता अब यो चमानलाल बहुत रिके आले चूतिया समझे हो क्या मुझे चुप चाप रोकडा निकाल पर जज्जा भाई कहां से दूर रोकडा इसाले घर घर जाकर कॉंटम बेच या कॉंटम लगवाकर अपनी गांट बेच मुझे नहीं पता बस रोक रोकडा नहीं मिले तो तेरे कॉंटम से तेरे गांट फार दूगा चला निकल कि मुझे रोकडा देते जाओ लेते जाओ मज़ा जिसने ने दिया उसकी गांट फार दिया जज्जा बौस डॉक्टर सेथी का वब्हेला है और कॉन सेथी बॉस वही सेथी जिसका पाज नहीं पाई थी क्योंकि उसको भीच रास्ते में टट्टी लगती थी येस बोस वही भेज़ो भेज़ो उसे चल्दी अंदर बेज़ो और जबाई कैसे हैं आप वकील साब आपको तो पता ही है जज्जा मतलब फॉर्टाइम मज्जा बस सब मेरा कुछ दिनों का ही है ड डॉक्टर खुद के बच्चे तक तो करनी पाया साला वो के मेरे खिलाफ केस करेगा यह मजाक नहीं है जचा बाई कौट ने नौटिस भेज़ दिया है मंदे से केस की सुनवाई भी शुरू है अब यहो वकील जजजा डरता नहीं है किसी से ठीक है ना कह देना जेटी से आ अच्छी लगीन है यार तो सब्स्राइब कर दो